Hello friends, welcome to my channel maths with Sakshi. So friends, यहाँ पर हम कवर कर रहे हैं BCA फोर्थ सेमेस्टर के एमसीक्यूज। सो Unit one के हमने एमसीक्यूज कवर कर लिए हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम यहाँ पर कर रहे हैं Unit -2 सीक्वेंस के एमसीक्यूज, जिसका Part -1 हम कवर कर चुके हैं। अब हम कर रहे हैं पार्ट बी। सो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम ट्वेल्थ क्वेश्चन में कह रहे हैं तो sequence S n where S n is equals to three minus one upon three की power n minus one converges to. ये पूछ रहा है जो ये सीक्वेंस है ना, ये किस पर कन्वर्जेस होगी, यानी कि कन्वर्जेंट होगी। तो देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है, आपको अलग अलग तरीके से बस यही पूछेगा कि भाई ये किस पर कन्वर्जेंट है, ये कन्वर्जेंट है या नहीं है, अलग अलग ऐसे ही इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछेगा। तो चलिए इनको देखते हैं। यहाँ पर हमसे कहा गया है सीक्वेंस हमें दी गई है three minus one upon three की पावर एन माइनस वन। देखिए कन्वर्जेंट के लिए हम क्या करेंगे, इसकी लिमिट लेंगे एन टेंस टू इन्फिनिटी। अगर हमसे पूछता कि ये कन्वर्जेंट है या नहीं है, अगर हम इसके लिमिट निकालते हैं और हमें एक फाइनाइट वैल्यू मिल जाए तो कन्वर्जेंट है। अब ये पूछ रहे हैं किस पर कन्वर्जेंट है, तो लिमिट रख कर देखिए यहाँ पर हम क्या रख दें, एन के प्लेस पर इन्फिनिटी, तो वन अपॉन थ्री की पावर इन्फिनिटी। और हम जानते हैं थ्री की पावर इन्फिनिटिव क्या होती है, infinity. So three minus one upon infinity and one upon infinity होता है जीरो, तो that means हमारा आंसर क्या आ गया है थ्री। एक फाइनाइट वैल्यू है तो कन्वर्जेंट है, और किस पर कन्वर्जेंट है भाई, थ्री पर कन्वर्जेंट है। सो that means हमारा आंसर हो गया है सी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कह रहा है the limit of a sequence is most important. किसी भी सीक्वेंस की लिमिट क्या होती है, हमेशा यूनिक होती है। यूनिक का मतलब एक और सिर्फ एक ही लिमिट होती है। ऐसा नहीं है जैसे यहाँ पर थ्री पर है तो किसी और नंबर पर भी कन्वर्जेंट हो जाए, नहीं, हमेशा सीक्वेंस की लिमिट क्या होगी, यूनिक होगी। फोर्टीन में कह रहा है एवरी कन्वर्जेंट सीक्वेंस is, भाई ये कह रहा है अगर कोई सीक्वेंस कन्वर्जेंट है तो वो क्या होगी, तो वो बाउंडेड होगी। याद रखिएगा यदि कोई सीक्वेंस कन्वर्जेंट है तो वो बाउंडेड होगी। लेकिन यदि हमसे ये पूछ ले कि यदि कोई सीक्वेंस बाउंडेड है तो क्या वो कन्वर्जेंट होगी, तो need not to be true, वो ट्रू हो भी सकता है और नहीं भी, लेकिन अगर कन्वर्जेंट है तो पक्की बात है कि वो क्या होगी, बाउंडेड होगी। फिफ्टीन में हमसे कह रहा है the sequence is, अब देखिए फिर से कह रहा है कन्वर्जेंस पूछ रहा है कि किस पर कन्वर्जेंट है, तो हमें सीक्वेंस दी गई है two n square plus one, sequence हमारे पास two n square plus one and upon में two n square minus one. Limit क्या रखेंगे भाई, एन टेंस टू इन्फिनिटी। ये वाले क्वेश्चंस मैंने पहले पार्ट में भी सिखाए ना, हम क्या करेंगे यहाँ पर ऊपर नीचे से एन इस तरीके से कॉमन लेंगे कि कट हो जाए। जैसे एन की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है ना, मैक्सिमम पावर होती है, उसको कॉमन ले लेना है। जैसे यहाँ पर limit n tends to infinity, हम किसको कॉमन ले रहे हैं, एन स्क्वायर को, तो ऊपर से एन स्क्वायर कॉमन लेंगे तो टू प्लस, अब देखिए वन के पास नहीं है तो हम अपॉन में ले जाएंगे इसको। यहाँ पर एन स्क्वायर अगर कॉमन ले रहे हैं तो टू माइनस, अब वन के पास नहीं है तो अपॉन में ले जाते हैं। आप चाहे वापस मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, वन ही तो बचता है। सो, अब यहाँ पर क्या रख दें, एन स्क्वायर से तो एन स्क्वायर कैंसिल और एन के प्लेस पर infinity. So two plus one upon infinity zero and two minus one upon infinity zero. So आ गया है two by two, that means हमारा आंसर क्या आ गया है वन। तो ये जो सीक्वेंस है ये किस पर कन्वर्जेंट है, तो ये है कन्वर्जिस टू वन। सिक्सटीन में भी हमसे लिमिट पूछ रहा है, इस बार हमें दिया गया है limit one plus two by n और एन प्लस थ्री। देखिए इसमें क्या होगा, हम इसको ना ऐसे लिख सकते हैं one plus two by n की पावर एन इंटू में one plus two by n की पावर थ्री। भाई लिख सकते हैं, अगर बेस सेम है तो पावर्स क्या होती है, ऐड हो जाती हैं। ओके, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए जो ये इस टाइप के होते हैं ना, one plus one by n की पावर एन, अगर यहाँ पर वन बाई एन है और यहाँ पर एन है तो इसका मतलब, और लिमिट है एन टेंस टू इन्फिनिटी, तो ये इसकी वैल्यू कितनी होती है, ई होती है। अगर यहाँ पर मान लीजिए टू आ गया है तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ई स्क्वायर। सो यहाँ पर कितना है, one plus two by n की पावर एन, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, ई स्क्वायर। ये कितना हो जाएगा, ई स्क्वायर। तो देखिए ये तो हो गया अपना ई स्क्वायर। और अगर इस वाले केस में हम डायरेक्ट लिमिट रख देते हैं तो वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो और वन की क्यूब वन, सो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, e square. So that means हमारा आंसर होगा बी। कह रहा है एवरी कोची सीक्वेंस is, हर एक कोची सीक्वेंस क्या होती है, तो याद रखिएगा हर एक कोची सीक्वेंस कन्वर्जेंट भी होती है एंड बाउंडेड भी होती है। तो convergent and bounded. Every bounded monotonically increasing sequences, कह रहा है यदि कोई सीक्वेंस बाउंडेड भी है और मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग भी है तो वो क्या होगी, तो वो होगी कन्वर्जेंट। तो याद रखिएगा भाई, एक थ्योरम है वो ये कहती है कि यदि कोई सीक्वेंस बाउंडेड भी है और मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग, दोनों में से चाहे कुछ भी आए, चाहे इंक्रीजिंग आए चाहे डिक्रीजिंग आए, दोनों ही केस में क्या होती है, कन्वर्जेंट होती है। नाइनटीन में हमसे कह रहा है a non decreasing sequence which is not bounded above. भाई कह रहा है एक नॉन डिक्रीजिंग सीक्वेंस है, नॉन डिक्रीजिंग का मतलब इंक्रीजिंग होगी, which is not bounded above, जो बाउंडेड अबव नहीं है तो वो क्या होगी, तो भाई वो डाइवर्जेंट होगी इन्फिनिटी पर। देखिए इसको ऐसे समझिए, कह रहा है कोई सीक्वेंस है लेकिन नॉन डिक्रीजिंग है, डिक्रीज तो नहीं हो रही है और बाउंडेड अबव नहीं है। भाई डिक्रीज नहीं हो रही है इसका मतलब मान लेते हैं इंक्रीज हो रही है, तो कुछ इस टाइप से होगी, मे बी ऐसे हो सकती है। एग्जाम्पल के लिए ले रहे हैं, नॉन डिक्रीजिंग तो ये है और साथ में क्या कह रहा है, बाउंडेड अबव नहीं है, यानी कि ऊपर की साइड से क्या नहीं है, बाउंडेड नहीं है। तो इसका मतलब ये क्या होगी, ये डाइवर्जेंट होगी। क्या होगी भाई, डाइवर्जेंट। और डाइवर्जेंट किस पर होगी, इन्फिनेटिव पर होगी। ट्वेंटी में कह रहा है non increasing sequence which is not bounded below. कह रहा है नॉन इंक्रीजिंग है, इस बार नॉन इंक्रीजिंग का मतलब क्या होता है, डिक्रीजिंग है, और which is not bounded below, और बाउंडेड बिलो नहीं है, तो इसका मतलब अब कहा कि अब क्या होगी वो, अब होएगी वो डाइवर्जेंट होगी माइनस इन्फिनिटिव पर। डाइवर्जेंट किस पर हो जाएगी, माइनस इन्फिनिटिव पर। नेक्स्ट कह रहा है every sub sequence of a convergent sequence is, किसी भी कन्वर्जेंट सीक्वेंस का सब सीक्वेंस भी कन्वर्जेंट होता है। याद रखिएगा ये सब हमारे पास क्या है, थ्योरम से। थ्योरम ये कहती है यदि कोई सीक्वेंस कन्वर्जेंट है तो उसकी सब सीक्वेंस भी क्या होगी, कन्वर्जेंट होगी। नेक्स्ट हमसे कह रहा है sequence S N is called a null sequence. कोई भी सीक्वेंस ऐसे नल सीक्वेंस कहलाएगी यदि उसकी लिमिट क्या आ जाए, जीरो आ जाए। अगर लिमिट क्या आ जाए भाई, जीरो आ जाए तो वो नल सीक्वेंस है। अब देखिए ये वाला गलत है क्योंकि इसमें लिमिट नहीं कह रहा है, ये कह रहा है एस एन ही जीरो आ जाए। भाई लिमिट अगर जीरो आ जाए तो वो क्या है, नल। जाते हैं next question, question number twenty three पर। कह रहा है यदि एस एन की लिमिट एल है और टी एन की लिमिट एल डैश है, तब पूछ रहा है कि S one T N, S two T N minus one and S N T one upon N की लिमिट क्या होगी। तो देखिए जो है ना, ये है हमारी सिजराउस थ्योरम। सिजराउस थ्योरम ये कहती है यदि एस एन की लिमिट एल है और टी एन की लिमिट एल डैश है तो इस पूरे की लिमिट हो जाएगी एल इंटू एल डैश। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, एल इंटू एल डैश। तो याद रखिएगा ये नाम से भी आ सकते हैं कि कौन सी थ्योरम है, तो आप बता देना क्या होती है, सिजराउस थ्योरम। अदरवाइज इस टाइप से भी आ सकती है। तो इसकी लिमिट किसके इक्वल होएगी, एल इंटू एल डैश की। नेक्स्ट आते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि यदि एस एन ये है तो ये पूछ रहा है इसकी वैल्यू क्या होगी। तो देखिए यहाँ पर हमें एस एन दिया गया है one plus one upon N की पावर एन। तो हम यहाँ पर पहले एस एन की वैल्यू, एस एन की लिमिट निकाल लेते हैं। तो लिमिट ऑफ एस एन क्या आ जाएगी भाई, अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि इसकी लिमिट क्या कहलाएगी, ई कहलाएगी। क्या कहलाएगी भाई, ई कहलाएगी। तो ऑटोमेटिकली इसकी भी क्या हो जाएगी, ई हो जाएगी। ये कौन कहता है, थ्योरम कहती है। थ्योरम कौन सी, Cauchy second theorem on limits. Cauchy की जो सेकंड थ्योरम है लिमिट्स पर, वो ये कहती है कि यदि एस एन कोई सीक्वेंस है इस तरीके से कि एस एन की लिमिट अगर एल है तो limit of S one S two S N की पावर वन अपॉन एन की लिमिट भी क्या होगी, एल होगी।
सो यहाँ पर हमने क्या देखा, Cauchy second theorem of limit से जो इसकी लिमिट होगी ना वही इसकी लिमिट होगी। तो ये तो थी Cauchy second theorem on limit. एक हमारे पास होती है Cauchy's first theorem on limit. क्या होती है? Cauchy's first theorem on limit. वो ये कहती है कि यदि limit of S n n tends to infinity पर यदि एल है तब limit of S one plus S two and so on S n की अपॉन एन की भी लिमिट कितनी हो जाएगी, एल हो जाएगी। याद रखिएगा ये है कोची की फर्स्ट थ्योरम लिमिट को लेकर के कि यदि एस एन की लिमिट एल है तो limit S one plus S two plus S n upon n कितनी हो जाएगी, एल। और कोची की सेकंड थ्योरम क्या कहती है कि यदि limit n tends to infinity S n is equals to L के है तब क्या होगा भाई, limit n tends to infinity S one S two and so on S n की पावर वन अपॉन एन, ये भी किसके इक्वल होगी, एल के इक्वल होगी। तो दोनों थ्योरम्स आपको पता होनी चाहिए, ये है Cauchy first theorem on limits and ये है Cauchy second theorem on limits. So friends आज की वीडियो में हमने जो हमारी यूनिट सेकंड है उसके जो सीक्वेंस है, जो चैप्टर सीक्वेंस है उसके एमसीक्यूज हमने कवर कर लिए हैं। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम यूनिट सेकंड में हमारा एक और चैप्टर है सीरीज, हम उसके एमसीक्यूज कवर करेंगे। सो प्लीज़ आप चैनल को जल्दी से लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए।